सुबे से दुपैर हो गई और ये दोनों अभी तक घोडे वेच के सो रहे हैं पर इसमें इन दोनों की कोई गलती नहीं क्यूंके इन्हें थोड़ी ना पता था कि आज इनकी जिंदगी में कौन सा नया तूफान आने वाला है और वेसे भी मुसीबत कभी बता कर नहीं आती अब यार अब इस कुटे को क्या हो गया इतना क्यों भौक रहा है इंचन जरा देखके आना एरे मैं क्यों जाओ मुझे तो बहुती निंदारी है तुम कौन हो और यहाँ पर क्या कर रहे हो तुम मेरे घर में कैसे गुसे चले जाओ वरना तुम्हें काट लूँगा ये क्य लग गया तुमने एक मिटी ये तो चौप के आवास थी ऐसा लगा जैसे वो चिलाया पता नी क्या हुआ होगा जल्दी से जाके देखता हूँ नसीबी खराब है कोई सोने ही नहीं देता है पता नी ऐसा भी क्या हुआ होगा यार मुझे ऐसा लगा जैसे मुझे कोई चुपके देख रहा है कौँ आ वहाँ पर यहां पर तो कोई भी नहीं है मुझे लगता है मेरा वेहम होगा एक मिंट यहां पर तो चौप भी नहीं है भौक कॉन रहा था यही मौका है हमारे पास जल्दी से इस बच्चे को उठा करो इससे पहले कि वह वापस आ जाए जल्दी करो फ्रैंक्लीन भाईया यह तो शिंचैन के चिलाने की आवास थी रुखजा शिंचैन में आ रहा हूँ अभे शिंचैन कहा पर गया अभी तो यही पर था इतना जल्दी कैसे गया हो सकता है यहाँ पर जाके देखता हूँ यहा भी रोक इस वैन को, guys यार जल्दी से इसका पीछा करना पड़ेगा, जल्दी जल्दी गाड़ी में बैठता हूँ, वो लोग शिंचेन को लेके कहा पर जा रहे, मुझे कैसे भी करके इस वैन को रोकना पड़ेगा, ये लगाई मैंने टकर, अब यार ये तो निकल गया, ये इसको पकड़ी लूगा, जल्दी से टन मारके जाता हूँ, लेकर ये हाध से नहीं बचेगा, अरे अरे ये क्या हो गया, जल्दी से टन मारके जाता हूँ, नई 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 रहूँगा, फटे हुए टायर के साथ कितना दूर भागेगा, बस हम लोग रोड़ पर पहुंच न यह लगाया मैंने फोन, आप बोलो Franklin, टोनी मुझे तुम्हारी मदद चाहिए, एक बहुत बड़ी गड़बड हो गई है, शींचानो चॉप को किसने किड्नाप कर लिया है, और क्या बात कर रहे हो, यहाँ पर Avenger भी गायब है, उनको भी किसी ने किड्नाप कर लिया, मुझे क कुछ नहीं पता, मैं जब सुबह उठाता तो सब लोग आयब थे, अच्छा ठीके रुको, मैं वही पर आता हूँ, एक काम करता हूँ, संटी की गाड़ी ले लेता हूँ, मुझे माफ कर देना दीदी, पर अभी जरूरत है, अब जल्दी से जाते है टोनी के पास, पता नह ये सब क्या चल रहा है, मुझे लगी रहा था कि घर पे मैंने किसी को तो देखा था, गाईज अगर आप लोगों ने भी देखा तो जल्दी से कमेंट करके बताओ, चलो फाइनली पहुच गया, अब जल्दी से गया रिक रोकता हूँ, अब फटा फटा अंदर जाते गाई जैसा बोलता हूँ ऐसा करो, मैंने तुम्हें एक लोकेशन भेजी है, वह हमारा आदमी तुम्हें गाड़ी से लेने आएगा, चुप चब उस गाड़ी में बैठ जाना, और कोई भी चालखी करने की कोशिश की, तो मैं इन्हें मार दूंगा, तोनी ये सब क्या है, अभी ह वह लोग कौन होंगे, और ऐसा क्यों कर रहे है, अब वो तो जाके ही पता चलेगा, वो लोग वहाँ से निकल चुके है, हमें तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, जल्दी करो, किसी चीज की कमी नहीं होनी चाहिए, अभी जाओ और शुरू हो जाओ, जी मालिक आप जैसा कह चिंता मत कीजिए, किसी चीज की कमी नहीं होगी, हमें और हतियार चाहिए, लोकेशन यहाँ आसपास की है, वहाँ सामने गाडिया खड़ी है, मुझे लगता है यही लोकेशन है, जल्दी से गाड़ी को यहाँ पर रोकता हूँ, एक मिन टोनी, शिंचान और चौप को जिस क्या वाले हो हमारे साथ, गाइस यार मेरा सर भारी हो रहा है, मुझे एकदम चक्कर सा आ रहा है, प्रांक्लिन समाल के बैट ना, अबे यार यह सब क्या हो रहा है मेरे साथ, और मैं अचानक बैट पर कैसे आ गया, और यह जगह कौन सी है, यह लोग हमें कहाँ पर लेके आ अच्छा ठीक है उट गया, अब चलते रहो, अरे पर जाना कहाँ पर है, सवाल मत करो, जल्दी से भागो, अच्छा ठीक है भागता हूँ, अब यहाँ पर तो बहुत सारे लोग है, यह रहा टोनी, टोनी अभी तक कुछ पता चला है, यह लोग कौन है, मुझे तो कुछ भ मिलेगा अपने परिवार वालों को बचाने का, उसके लिए आपको कुछ गेम खिलने होंगे, और जो भी अंत में जीतेगा, उसे अपने परिवार के साथ बहुत बड़ा इनाम दिया जाएगा, तो आप लोग तयार है, पहले फसाया, पर अब बोलते तयार है, और हमारे प पता चल जाएगा, कौन सा गेट, यहाँ पर तो कोई भी गेट नहीं है, मेरे पीछे की तरफ देखिए, अभी यहाँ पर एक गेट खुलेगा, आपको जल्दी से इसके अंदर जाना होगा, तो जल्दी करो, गाईज यार जल्दी जल्दी जाते, बताने इसके उस साइट क जाएगी, जहाँ पर आपको पहुचना होगा, पर यह मॉंस्टर ट्रक आपका पीछा करेंगे, अगर इन्होंने आपको पकड़ लिया, तो यह आपको वही पर मार देंगे, मारेंगे क्यों, तुमने तो एलिमेनेट का बोला था, यहाँ एलिमेनेशन का मतलब भी मौत है, यह क्या बात हो गई, पर रुक अभी एक फिस्ट है, इन गाडियों के सत आपका पीछा एक और जन करेगा, कौन, गाइस यार यह तो फ्लेश है, पर यह यहाँ पर क्या कर रहा है, जल्दी से शुरू हो जाएए, वन, टू और त्री, अब यार यह लिग तो स्टार्ट हो और सबक्या हमारा ही पीछा कर रहे, अरे बाकी लोग भी तो है, रगताई यहाँ से भी नीचे जाना पड़ेगा, अरे, अरे, क्या हो गया, बाहर बाहर बचे, भाई साब ये तो नीचे भी आ गया, भागो भागो भागो, इस ट्रक का तो बैलेंस गया, चलो कोई नहीं अ अच्छा है अभी ये सामने कहा से आ गया जल्दी से उट अब यार थोड़ी देर थमजा जल्दी जल्दी निकलते या से अच्छा हुआ गाइस हम लोग बीच में गिरे थे टायर के नीचे नी आए पर अभी जल्दी भागना पड़ेगा हर बार इतने अच्छी किसमत नहीं ह भी जल्दी जड़ए लान है और फाइनली हिपए गये और प्लीज मुझे जाने दो मैं तुमारे हाथ जोड़ती हूँ प्लीज मुझे मत मारना इस गेम को कोई छोड़के नहीं जा सकता तुम एलिमिनेट हो ये तो गई अरे अंकल तेज भागो वरना वो ट्रक आ जाएगी अरे बेटा मैं तो तेज ही भाग रहा हूँ ये देखो तुम से आगे निकल गया तुम थड़ा और तेज भागो अरे या किसने मारा? कौन बेवकूफ था? अरे बापरे मैं किसी को नहीं छड़ूंगा अब बाकियों की बारी मैं आ रहा हूँ गाइस यार फाइनली ट्रेन मिली चलो कोई नहीं अपने लिए अच्छा है और ये तो अपने पीछे आ रहा है बहुत ही गुसे में लग रहा है भाई एक तो खुद के साथी कोई गाड़ी के नीचे दे दिया और अब गुसा मेरे पे कर रहा है चलो फाइनली उपर पहुचे अरे ये तो यहाँ पर भी आ गया अरे आप छोड़ भी दे भाई इस साइट से निकल जाता हूँ जल्दी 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 शॉटकट मारना होगा गाईज ये तो हमारे काफी नस्दिक है अब कैसे आएगा भाई ये तो आ रहा है सॉरी ये तो जा रहा है चलो एक और ट्रक कम हुआ अगर तुमने मुझे कुछ किया तो मैं पुलिस को बता दूँगी रुगो अभी तुमारी फोटो खिषती हूँ तो मैं तो पुलिसा के ही बताएगी वो मेरा कुछ नहीं कर सकते ये लो और ये खाओ अरे यार ये पीला वाला वापस से आ गया मेरे पास एक आइडिया है गाईज पानी के अंदर इंकी गाड़ी खराब हो जाएगी मैं तो निकल गया ये पका वही पर फट जाएगा चलो अब जल्ली जल्ली निकलते हैं भाग भाग के पैर दुखने आ गये पर कोई नहीं हम लोग पहुचने वाले शिट यार बस दस कदम दूर था ये फ्लेश कहां से आ गया फ्लेश यार थोड़ा सा ही बाकी है मैं भी किस से बाग कर रहा हूँ ये तो हमारा फ्लेश है भी नहीं इसको तो स्क्वीट गेम वालों ने बनाया है जब तक ये सामने खड़ा है मैं आगे तो नहीं जा सकता मेरा तो दिमाग ही नहीं चल रहा है क्या बुरा फसाओ यार ये क्या हो गया बीचारे को फिर से किसने कुचल दिया ये ही मौका है जल्दी से जाके इस गाड़ी वाले को उतारता हूँ बेटा तेरा टाइम आ गया है नीचे उतर अब इसको एलिमिनेट करते है ये तो गया ये ले पंच खा क्या मारा है गाइस गाड़ी को आगे लेके देखता हूँ फ्लेश मरा है या नहीं गाइस फ्लेश का तो गेम भरी हो गया पाज जाके कनफर्म कर लेते है इसका कोई भरोसा नहीं है और वैसे भी हमारी लोकेशन भी यही है ये तो पका गया ये क्या हो रहा है ये क्या चीज है और ये मेरे अंदर कैसे आ गई वा क्या बात है तुमने आखिर कर ही दिखाया अब ये ब्लैक मास्क वाला कौन है मैं इन सब का लीडर हूँ तुमने पहला पड़ा पार कर लिया अब तुम गेम में आगे बढ़ सकते हो तो तयार हो जाओ पैरे तो ये बताओ शिंचैन और चॉप का आपर है अरे चॉप मुझा ऐसा लग रहा न यहाँ पर हमारे जैसे बहुत सारे लोग है इन्होंने बहुत सारे लोगों को किड्नैप किया है ये किसकी आवाज है ये बच्चा मेरी बाध्यान से सुन चुप हो जा वरना यही पे मार दूँगा अरे प्लीज उसको मत मारना उतने तु अपना मुँ बन रख अच्छा ठीक है अपसर नहीं बोलूँगा मैंने तुझे मुँ बन रखने के लिए कहा था बोल मारू गोली एक नंबर का पागल बच्चा है ए सुन ये कौन बोला इधर देख मुझे यहाज से निकाल दे वरना तेरी जान ले लूँगा समझा क्या तु मुझे धमकी देगा अब तो तु गया ये ले बहुत ज़ादा बोल रहा था मेरी बात ध्यान से सुना तुम सब लोग अगर यहाँ किसी ने चाला की करने के कोशिश की तो उसका भी यही हशर होगा और यह हम लोग इतनी उपर कैसे आ गए और यहाँ पर चल क्या रहा है बोर आई सामने स्क्वीड गेम वाले सुआ गए थे आप सब का दूसरे गेम में यह एक एलिमिनेशन राउंड है रूल काफी सिंपल है आपको एक दूसरे को मारना है या फिर नीचे फेकना है आपको एक टाइम दिया जाएगा उस टाइम के बाद जो भी लास्ट में बचा वो जीच जाएगा एक दूसरे के साथ आपको एक अजन का सामना करना है आरे पर किसका यह रहा वो अरे यह तो हल्क है यह तो बहुत बड़ी गड़बर हो गई पर एक मिंट यह तो बहुत यह जीब सा लग रहा है हल्क किसी को नहीं छोड़ेगा ये हमारा हल्क नहीं हो सकता ये तो बहुत ये अलग दिख रहा है तुम जो कोई भी हो मैं तुमें खतम कर दूँगा हिम्मत है तो हल्क से लड़के बताओ तैयार हो जाएए आपका टाइम शुरू हो चुका है और ये तो शुरू हो गया मुझे जल्दी करना पड़ेगा और उसी के साथ हल्क से भी बचना पड़ेगा नहीं तो वो मुझे नीचे फेक देगा ये लो जल्दी जल्दी सबको नीचे फेकता हूँ मुझे माफ कर देना पर ये मेरी मजबूरी है ये लो चलो ये भी गया यहाँ पर तो बहुत सारी लोग है मैं किसी को नहीं छोड़ूँगा तू भी ले और तू भी हल्क सब को कुचल के रख देगा येलो हज जाओ मेरे रास्ते से हल्क सब को खतम कर देगा टोनी तुम कहा पर हो मेरे हाथ से बचोगे नहीं येलो अब तुम भी लो अब तुमारी बारी अरे हल्क तो काफी घुस्यप में लग रहा है मुझे और जल्दी करना पड़ेगा येलो अब तुम भी लो बाई-बाई दिदी और ये एक सा तीन-तीन गए चलो तुम भी जाओ अरे टाइम तो काफी कम बचा है मुझे माफ कर देना डाडी वाले अंकल ये मेरी मजबूरी है ये किनारे पे खड़ा है ये ले अब ये उसको बोला और तू भी खड़ा है तेरी बारी अरे ये सब लोग किनारे पे क्यों खड़े है चलो कोई बात नहीं हम पेले किनारे वाले को मारेंगे चलो अब सब लोग खड़ा है अरे ये क्या मैं तो हल्को भूली गया था अब तुम मेरे हाथ से नहीं बचोगे टोनी मैं आ रहा हूँ अब तो तुम गये अरे यार ये मैं कहाँ पर फस गया ये तो मेरी तरफ या रहा है क्या करूँ मैं बार बार बचा पर हल्क सिधा नीचे गया वो जा रहा है पर कोई बात नहीं ये हमारा हल्क नहीं था और तुम क्या देख रहे हो ये भी गया सुनो मेरी बात मैंने सब को नीचे गिरा दिया अब मुझे क्या करना होगा जली बताओ अब तुम गेम में आगे बढ़ोगे अब यहाँ पर कौन सा गेम होने वाला है ऐसा लग रहा मैं किसी शिप में हो सुवागत है आप सबका तीसरे गेम में यह गेम आप लोगों में से कई लोगों ने बच्पन में खेला होगा अरे यार बकवास ना कर और यह बता के करना क्या है आप लोगों भी जहाँ पर खड़े हो वो एक मेज है आपको इससे पार करके बाहर निकलना है बस इतना ही बस फिर तो यह बड़ा ही आसान होने वाला है पर आप इसमें अकेले नहीं होंगे आपको रोकने के लिए एक और होगा अरे यार इस बार कौन है यह रहा वो गाइस यार लग गए यह तो सूपरमैन है तयार हो जाएए अपका गेम अभी शुरू होता है अब यार क्या बुरा फसे जल्दी जल्दी भागते गाइस फ्लैस्टक तो ठीक था सूपरमैन को नहीं लाना चाहिए था इस सट ज जगह तो बहुत ही जादा बड़ी है कहा पर जाओ इसके अंदर जाता हूँ पता नहीं अभी यह कहा पर निकलेगा जल्दी जल्दी आगे जाते हैं यह किसके आवाज आ रही है अरे यहां पर तो एक अंटी है पर यह कर क्या रही है प्लीज मुझे कोई बचा लो मुझे से निकालो मुझे बहुत डर लग रहा है इचारे अंटी यहां पर कोई बचाने नहीं आएगा अरे भाई साब यह क्या हो गया वह रा सूपरमेन पका उस नहीं किया है इससे पहले के अपने पास आए जली जली भागते यह जगह तो बहुत ही कनफीजिंग है कहां से जाओ इसके अंदर से जाता हूँ फटाफट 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 अरे अरे बार बार बचा अब तो पानी में गिर जाते यहां से निकलते है वह रास्ता नहीं था तो इस साइड होगा अरे अरे रुग जा हाश बार बार बचे ऐसी सब चीज़े हमको उलू बनाने के लिए रख होने की कोई जुरुत नहीं है तुम्हें आगे जाने से पहले सुपर मैं से लड़ना होगा उसके बाद यहीं तुम आगे जा सकते हो वरना तुम यहीं पहली मिनिट हो जाओगे समझे मेरी बात अरे यह क्या चीटिंग है मैं यहां तक तो पहुच गया यह तो जबरदस्त समर गया अंकल यार ऐसा क्यों किया फाल तुमें टिकेट कट गया न हम अंकल का बलीदान ऐसे जाने नहीं देंगे जल्दी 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 जाता हो फिनिश लाइन की तरफ हम लोग बस पहुचने वाले गाईस फाइनली हम लोग पहुच गए वा क्या बात है तुमने आखरी राउंड पार करना होगा अगर तुमने इन तीनों का हरा लिया तो तुम जीत जाओगे पर अगर तुम हार गए तो यही एलिमिनेट हो जाओगे अरे यह तो चीटिंग है ऐसा थोड़ी नहीं होता है यह तो बहुत ही गलत बात है यह तो मच्छा नहीं कर रहे जल् लगता यही टाइम है जल्दी से उसे इस्तमाल करते है तोनी तुम भी करो हम है करी रहाओ पता ने यह काम करेगा अभी या नहीं वो लग तो हमारी तरफ यार यह तो काम कर गया तीनों के तीनों एक साथ गये भाई साब मज़ाई आ जया यार इने तो मार दिया पर अब य क्या है सिंशेन और चॉप को बचाना है जल्दी जल्दी चलो गाईज यार वो रहे सामने आज तो इनको नहीं चोड़ूंगा अब यह क्या हो गया अचानक से यहाँ पर इतना धुआ-धुआ कैसे हो गया अरे भाई साब स्क्वीड गेम वाले तो भाग गये चलो कोई नहीं सिंशेन और चॉप तो यहाँ पर है जल्दी से इने बाहर निकालता हूँ अरे फ्रेंक्लिन भाई आपने तो जानी बचा ली मैं तो बहुत जादा डर गया था मैं तो बहुत जादा ही ठक गया हूँ एक काम करते है घर पे चलते है हाँ यार ठक तो मैं भी गया हूँ जल् मुझे भी लगता है वही का होगा तो गाइस यार आज के लिए इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करो और जो लोग भी चैनल पर नए है चैनल को सस्क्राइब करो और उसी के साथ मुझे फॉलो करो इंस्टाग्राम पे आईडी स्क्रीन पे आरी होगी या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी तो जल्दी से जाओ वहाँ पर आप लोग मुझे से बात भी कर सकते हो तो मैं मिलता हूँ आप से अपने अगली वीडियो में जै हिंद